हेलो दोस्तों, मेरा नाम नाजिश है। मैं Duniya Sabki में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं एक पुस्तक पढ़ने जा रही हूँ और इसका नाम है Mere Adhikar Main Janu। इसको लिखा है Menaka Raman ने, इसके चित्र बनाए हैं Sunando C ने और अनुवाद किया है Swagata Sen Pillai ने। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपने कुछ अधिकारों के बारे में। फिर चाहे आप किसी भी देश, भाषा, लिंग, धर्म, रंग या समाज से संबंधित क्यों ना हो, ये सभी अधिकार आपको प्राप्त होने चाहिए। तो चलिए जानते हैं अपने अधिकारों के बारे में। आपका और मेरा है बेशक अधिकारों पर सबका हक। अधिकार उठाते और बचाते, दोस्त बनकर हमें आगे बढ़ाते। अधिकार गलत होने ना दें, हम सब में बेशक्ति भर दें। अधिकार समय की ज़रूरत है, अपार गुप्त शक्ति की मूरत है। मुझसी हर लड़की का अधिकार, सांस लेने दें ऐसा मिले संसार। मुझे जन्म लेने का अधिकार है, क्योंकि हर लड़की को जन्म लेने का अधिकार होना चाहिए। खो खो, कबड्डी या क्रिकेट की टोली, झूला फिसलन या आँख मिचौली, मुझे खेलने का अधिकार है। कुछ दोस्त नए, कुछ पक्के यार, घर गली में या पुलिया के पार, मुझे दोस्त बनाने और उनसे मिलने का अधिकार है। आज़ादी के साथ खुलकर जीना हर बच्चे का अधिकार होना चाहिए, फिर चाहे वो लड़का हो या लड़की। भीड़ में दिखे नहीं गर हम, हमारी आवाज़ में फिर भी है दम। मुझे अपने मंतव्य का अधिकार है। मंतव्य मतलब अपना मत रखने का अधिकार, अपनी बात रखने का अधिकार। मेरे आसपास ना डालो हाथ, छुओ तो तुम पर वज्रपात। मुझे यौन व शारीरिक उत्पीड़न का शिकार ना होने का अधिकार है। दोस्तों, आपको सुरक्षित, सेफ रहने का अधिकार है। इसमें आपके बड़ों की अधिक भूमिका है और अगर आपसे ये अधिकार छीनने की कोशिश की जा रही है तो आप अपने बड़ों, जिन पर आप विश्वास करते हैं, उन्हें बताएं। इसमें आपकी खुद की कोई गलती नहीं है। मेरा ही है ये भी अधिकार, दूं बुलंद आवाज़ से जग को सुधार। मुझे आत्म अभिव्यक्ति का अधिकार है। आपको स्वतंत्रता पूर्वक अपने विचारों का रखने का भी अधिकार है। घर की सफाई ना रसोई का काम, गाड़ी मरम्मत ना चाय की दुकान, मुझे काम पर ना भेजे जाने का अधिकार है।
आपको शोषण के विरुद्ध अधिकार प्राप्त है। मुँह छिपाए ना घर बैठूँगी, मैं तो नभ में पंख लहराऊँगी। मुझे विशेष देखभाल, सहारे और शिक्षा का अधिकार है। क्या, क्यों, कैसे और कब, जब भी पूछूँ उत्तर मिले तब। मुझे सूचना पाने का अधिकार है। मुझे मेरे अधिकार जानने का भी अधिकार है। दोस्तों, इसके अलावा भी कुछ अधिकार हैं जो संयुक्त राष्ट्र संघ ने यहाँ पर सूचित किए हैं, जैसे कि 18 वर्ष की आयु तक सभी के पास ये अधिकार हैं। आप किसी भी देश, भाषा, लिंग, धर्म, रंग, समाज, स्थान, वर्ग, शारीरिक, मानसिक क्षमता के हों, आपको अधिकार है कि किसी भी आधार पर आपके साथ गलत व्यवहार ना हो। सभी बड़ों को आपके लिए बेहतर करना चाहिए। सरकार का ये कर्तव्य है कि वह आपके अधिकारों को सुरक्षा प्रदान करें। आपके परिवार का ये कर्तव्य है कि वह आपके अधिकारों को समझने और उनका पालन करने में आपकी मदद करें। वे सुनिश्चित करें कि आपके अधिकार सुरक्षित हैं। आपके पास जीवन का अधिकार है। आपके पास आपका नाम होने का अधिकार है। आपको नागरिकता का अधिकार है। अगर आप अपने माता-पिता से अलग देश में रहते हैं तो आपको उनके साथ रहने का अधिकार है। आपको बंधक ना बनने का अधिकार है। आपको अपने विचार रखने और बड़ों द्वारा उन्हें सुने तथा अमल किए जाने का अधिकार है। दोस्तों, इस तरह से हमारे और भी अन्य कई सारे अधिकार हैं जो आप लिंक पर क्लिक करके पढ़ सकते हैं। आई होप आज अपने कई सारे महत्वपूर्ण अधिकारों के बारे में जाना होगा। और अगर आपको लगता है कि आप में से कोई अन्य अपने अधिकारों से वंचित है तो अपने बड़ों से बात करें। आप बाल सहायता नंबर दस अट्ठानवे पर भी फ़ोन कर सकते हैं। तो Duniya Sabki में हम फिर मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखें। बाय।